नमस्कार बच्चो, स्वागत है आपका संस्क्रित पाठ शाला में बच्चो, हम पिरियोडिक वन का पाठ्यक्रम पूरा कर चुके अब हम कर रहे हैं रीवी जन, आवरित्ती, दोहराई, ठेक है किसके लिए? पिरियोडिक वन के लिए तो चलिए, हम शुरू करते हैं पाठ एक और इस पाठ का नाम क्या है? सुभाशितानी, क्या नाम है पाठ का? सुभाशितानी सुभाशितानी जो शब्द है, दो शब्दों से मिलकर बना है कुन कुन से शब्दों से मिलकर बना है सु सु का आर्थ होता है सुन्दर भाशित का आर्थ होता है वचन सु भाशित आने सुन्दर वचन सुन्दर वचन पाट का नाम समझा गया सु का आर्थ होता है सुन्दर भाशित का आर्थ होता है वचन सुंदर वचन अब इसमें शलोक दिये गई हैं इसमें सुंदर सुंदर ही वचन है जो हमारे जीवन में ग्रहन करने योग्य है तो इन सुंदर वचनों को यदि हम जीवन में अपनाएंगे तो निश्चित रोप से हम सफल हो पाएंगे ठीक है तो चलिए शुरू करते हैं अब देखो कितने अच्छी बात बताई है कि प्रिथिव्याम प्रिथवी पर त्रिनी रतनानी तीन रतन है कोन-कोन से हैं जल, अन और सुंदर वचन कोन से तीन रतन प्रिथवी पर अन, जल और सुंदर वचन मूढई, मूढई होता है मूर्क मूढई मूर्कों के द्वारा पाशान, खंडेशू, पत्थर के टुकडों में रतन संग्या, रतन का नाम विधियते दिया जाता है यानि के जो मूर्क लोग होते हैं वे पत्थर के टुकडों में ही रतन मानते हैं या पत्थर के टुकडों को ही वो रतन मानते हैं दवारा सुनिए प्रिथवी पर तीन रतन हैं जल, अन और सुंदर वचन लेकिन जो मूर्क लोग होते हैं वे पत्थर के टुकडों को ही रतने मानते हैं समझा आगे आपको पहला स्लोग चलिए आप दूसरा स्लोग पढ़ते हैं सत्यन धार्यते प्रित्वी सत्यन तप्ते रवी सत्यन वाती वायूस्च सर्वं सत्य प्रतेश्ठितम अब सत्येन सत्य से धार्यते धारण की जाती हैं। प्रिथवी प्रिथवी जो है सत्य से ही धारण की जाती है। सत्येन, सत्ये से तपते तपता है, रवी, रवी, सत्ये से ही रवी या सूर्य तपता है, सत्ये से ही प्रित्वी धारण की जाती है, सत्ये से ही सूर्य तपता है या जलता है, सत्यन सत्य से वाती बहती है वायू हवा च और और सत्य से ही हवा बहती है सर्वम सब कुछ सत्य में ही प्रतिस्ठीत है या निहित है सब कुछ सत्य में ही निहित है या स्थित है दोबारा सुने सत्य से ही प्रित्वी धारण की जाती है सत्य से ही सूरिय तपता है सत्य से ही हवा बहती है सब कुछ सत्य में ही निहित है समझा गए दूसरा श्लोग चलिए हम चलते हैं तीसरे श्लोग की ओर दानी तपसी शोरिये चे विज्ञानी वीनये नई विस्मयो नही कर्तव्यो बहुरतना वसुंधरा अब देखिए दाने दान में तपसी तपस्या में शोर्ये शोर्ये में विज्ञाने विशेश ज्यान में विनये विनम्रता में नई नीती में विस्मय आश्चरिये न नहीं ही नेश्चेही कर्तव्य करना चाहिए बहुरतना अनेक रतनों वाली है वसुंधरा प्रित्वी तो चलिए एक-एक शब्द का मैंने आपको और्थ बताया तो हब हम इसको पढ़ लेते हैं कैसे दान में, तपस्या में, सोर्या में, विशेश ग्यान में, विनम्रता में, और नीती में हमें आश्चरिये नहीं करना चाहिए क्योंकि बहुरतना वसुंधरा, हमारी जो वसुंधरा है, वसुंधरा होता है प्रित्वी, धर्ती हमारी जो धर्ती है, बहुरतना, बहुत से रतनों वाली है समझा गये आपको? तो चलिए, अब हम करते हैं, अगला स्लो सद्भी रेव सहासिते, सद्भी कुर्वीत संगतिम, सद्भी विवादम मेत्रिम चे, न सद्भी किन्चिद आचरित क्या बताया है? सद्भी, चो सज्जन लोग होते हैं, सद होता है सज्जन सज्जनों के साथ ही बैठना चाहिए सहासीत है बैठना चाहिए हमें सज्जन लोगों के साथ ही बैठना चाहिए सज्जन लोगों की ही संगती करनी चाहिए संगती मिकलब उन्हीं की संगती में रहना चाहिए उन्हीं के साथ रहना चाहिए यदि हमें विवाद और मित्रता करनी है, तो भी किसके साथ करनी चाहिए? सजनों के साथ. न असद भी किंचिद आचरेट. असद भी, असद होता है दुर्जन या दुर्जन लोगों के साथ किंचिद किसी भी प्रकार का न आचरेट, आचरन या व्यवहार नहीं करना दोबरा सुनेंगे, हमें सज्जन लोगों के साथ ही बैठना चाहिए, सज्जन लोगों की ही संगती करनी चाहिए, सज्जन लोगों के साथ ही विवाद या मित्रता करनी चाहिए, किन्तु जो दुर्जन लोग हैं, उनके साथ किसी भी प्रकार का व्यवहार नहीं करना तो क्या बताया है इसमें? हमें किसकी संगती करने चाहिए? सत संगती, सत जन लोगों की संगती चरी उससे आगे धन धान्य प्रयोगेशु विद्याया संग्रहेशु चे आहारे व्यभारे चे त्यक्तलज्य सुखी भवेद धन धान्य का प्रयोग करने में विद्या का संग्रह करने में आहार और व्यभार में त्यक्तलज्य जो व्यक्ती त्यक्त होता है छोड़ देता है लज्य संकोच जो व्यक्ती संकोच छोड़ देता है से सुखी भवेद वह सुखी रहता है दोबरा सुनेंगे, धन और अनाज या फसल का प्रियोग करने में, धन और अनाज का प्रियोग करने में, विद्याया संग्रहे सुचे, और विद्या का संग्रह करने में, विद्या ज्यान, ज्यान का संच्य करने में, ज्यान हमें छोटे बड़े अमेर गरीब किसी से भी मिल तो हमें ज्यान का संक्या करने में संकोच नहीं करना चाहिए। आहारे व्यवहारे चाहिए। से सुखी भवेत, वह सुखी रहता है, समझा गया, अगला चलिए, शमा वशी कृती लोके, शमया किम नसाध्यते, शांती खडगय करे यस्य, किम करिश्यती तूर्जने, लोके संसार में, शमा वशी कृती, शमा से सब को वश में क्या जा सकता है, शमया किम नसाध्यते, शमया क्षमा से किम क्या नसाध्यते सिध नहीं होता, अर्थार क्षमा से क्या काम नहीं हो सकता शांती खड़ गए करे यस्य, यस्य जिसके करे हाथ में शांती खड़ गए, शांती रूपी तलवार है, किम करिश्यती क्या करेगा दूर्जन दूस्ट व्यक्ति, जिस मनुष्य के हाथ में शांती रूपी तलवार है, तलवार कारत ये नहीं है, कि उसमें तलवार पकड़ यानकि जिस मनुष्य के मन में शांती है, उसका दूस्ट व्यक्ति कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता, तो मनुष्य को कैसा रहना चाहिए? शांत रहना चाहिए और उसके अंदर कौन सा भाव होना चाहिए? शमा का भाव, ठीक है? इस संसार में शमा के द्वारा सब को वस्में किया जा सकता है? शमा से क्या संभव नहीं है? जिस मनुष्य के हाथ में शांती रूपी तलवार है, दूस्ट व्यक्ति उसका कुछ नहीं कर सकता, अर्थात कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता. समझा गया पाठ आपको? चलिए, आज के लिए बसीत नहीं, बाकी कारिया हम कल करेंगे. तब तक के लिए धन्यवाद.